हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel dear learners पर। आज हम फिर एक बार यूपीटीईटी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण अपडेट लेकर आए हैं। आप लोग यूपीटीईटी को परीक्षा को लेकर परेशान हैं कि 23 जनवरी को परीक्षा होगी या नहीं होगी। एक विज्ञप्ति भी वायरल चल रही है जिसमें बताया गया है कि परीक्षा निरस्त हो गई है 23 जनवरी की। तो वो विज्ञप्ति जो थी वो फेक है, अभी भी ऑफिशियल ऐसा कुछ नहीं आया है। पीएनपी पूरी तैयारी में लगी है। तेईस तारीख की परीक्षा के लिए जैसा कुछ आगे होता है आपको चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। आइए देख लेते हैं कि आज की क्या अपडेट है। यूपीटीईटी अभ्यर्थियों को इस तारीख को आएंगे प्रवेश पत्र, जानिए क्या चल रही तैयारी। तेईस जनवरी को प्रस्तावित उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीईटी के लिए केंद्र निर्धारण का काम शुक्रवार को पूरा हो गया है। प्राथमिक स्तर की परीक्षा के लिए दो हज़ार पाँच सौ बत्तीस और उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा के लिए एक हज़ार सात सौ तैंतीस केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षा के लिए क्रमशः दो हज़ार पाँच सौ चौवन और एक हज़ार सात सौ सैंतालीस केंद्र निर्धारित थे। शासन ने दोबारा परीक्षण करते हुए नए सिरे से केंद्रों को प्रस्ताव के लिए निर्देश दिए थे। उसके बावजूद प्राथमिक में मात्र 22 और उच्च प्राथमिक की परीक्षा के लिए 14 केंद्र कम हुए हैं। वहीं प्रवेश पत्र 12 जनवरी को जारी होंगे। आपके प्रवेश पत्र 12 जनवरी को जारी हो जाएंगे। अभ्यर्थियों के केंद्र आवंटन का काम पूरा हो चुका है। वहीं यूपीटीईटी के लिए 21 लाख से अधिक अभ्यर्थियों को केंद्र तक मुफ्त आने जाने की सुविधा मिलेगी। अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र की फोटोकॉपी रोडवेज बसों के कंडक्टर को देंगे और उसे ही टिकट मानते हुए उसे मुफ्त सफ़र की अनुमतियां दे दी जाएंगी। सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी के अनुसार यूपीटीईटी में सम्मिलित होने के लिए प्रवेश पत्र पर रोडवेज बसों में निःशुल्क सफ़र से संबंधित में तैयारी चल रही है, यानी आपको एडमिट कार्ड में भी लिखा होगा ये चीज़। तो ये थी आज की अपडेट यूपीटीईटी से जुड़ी हुई। ठीक है, वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।